हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लाइंस एंड Angles के टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हमारे पास एंगल कितने टाइप्स के होते हैं, ठीक है, LinearPair क्या होता है, vertically opposite angle क्या होता है, Complimentary एंगल क्या होता है, Supplementary एंगल क्या होता है, corresponding एंगल क्या होता है, Alternate angles क्या होते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हम ये सारे टॉपिक को डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो सबसे पहले हम देखते हैं types of angles. तो हमारे पास कौन-कौन से टाइप्स के एंगल होते हैं। तो हमारे पास यहाँ पर जो एंगल के टाइप्स हैं, सबसे पहला हमारे पास हो गया है एक्यूट एंगल, ठीक है। अब एक्यूट एंगल क्या होता है? वो एंगल जो 90 डिग्री से कम होते हैं, ठीक है। मतलब कि अगर 90 डिग्री से कोई भी एंगल कम है, जैसे कि अगर इसको दूँ 60 डिग्री है, ठीक है, 70 डिग्री है, 85 डिग्री है, ये सारे एंगल जो होते हैं हमारे एक्यूट एंगल होते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा सेकेंड ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। अब ऑब्ट्यूज एंगल क्या होते हैं? वो एंगल जो 90 से तो बड़े हैं लेकिन 180 से छोटे हैं, ठीक है। जैसे कि अगर मैं यहाँ ले लूँ, ये 100 डिग्री है, ठीक है, 120 डिग्री, 150 डिग्री, ठीक है, ये सारे एंगल हमारे ऑब्ट्यूज एंगल होते हैं जो 90 से बड़े और 180 से छोटे होते हैं। अब 90 डिग्री वाला जो एंगल होता है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं राइट एंगल। क्या बोलते हैं उसे? Right angle. उसके बाद आता है हमारा स्ट्रेट एंगल। अब स्ट्रेट एंगल हमारा क्या होता है? स्ट्रेट एंगल हमारा पूरा 180 डिग्री का होता है और ये पूरी सीधी लाइन पे बनता है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा जो स्ट्रेट एंगल है वो 180 डिग्री का होता है। उसके बाद आता है रिफ्लेक्स एंगल। अब रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है? वो एंगल जो 180 डिग्री से बड़ा है, ठीक है, और 360 से छोटा है, तो ये हमारा रिफ्लेक्स एंगल हो जाएगा अगर 180 डिग्री से वो बड़ा है। उसके बाद आता है फुल एंगल, ठीक है, यानी कि इसको हम कंप्लीट एंगल भी बोलते हैं, जो कि पूरा 360 डिग्री का होता है। तो ये हमारे types of angles हो गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अब अगला टॉपिक देखते हैं। अब हम देखते हैं कि LinearPair क्या होते हैं, ठीक है। अब हमारे पास यहाँ पर एक स्ट्रेट लाइन है पी और आर, ठीक है। यहाँ पर क्यू पॉइंट से यहाँ पर ये दो एंगल बन रहे हैं, एंगल 1 और एंगल 2, ठीक है। तो ये अगर स्ट्रेट लाइन पे कितने भी एंगल हम बना दें, दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा हो सकते हैं, उनका सम हमेशा कितना होगा? 180 डिग्री होगा, ठीक है। यहाँ पर दो एंगल बन रहे हैं, एंगल 1 और एंगल 2। माना कि एंगल 1 जो है हमारा 60 डिग्री है, ठीक है। तो एंगल 2 अगर हमें निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? एंगल 1 हमारा 60 हो गया, एंगल 2 हमें नहीं पता और दोनों का सम पता है, लेकिन ये 180 होता है, तो x हमारा आ जाएगा 180 में से अगर मैं 60 को घटा दूं तो हमारा 120 डिग्री आ जाएगा। तो बचा हुआ एंगल जो है वो एक सौ 20 डिग्री का होगा, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, LinearPair में जो है अगर स्ट्रेट लाइन पे एंगल बन रहे हैं तो उनका सम 180 डिग्री होता है। अब जैसे कि यहाँ पर दे रखा है ए और डी एक स्ट्रेट लाइन है, ओ पॉइंट से यहाँ पर तीन एंगल बन रहे हैं, एक 45 का, एक मिसिंग है एक्स है और एक है 55 का। तो तीनों का सम कितना होगा, 180 होगा, मतलब कि 45, एक्स और 55, इन तीनों का सम 180 होगा, क्योंकि ये स्ट्रेट लाइन पर बन रहे हैं, LinearPair एंगल है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, 45 और 55 हमारा 100 हो गया, तो x जो आएगा 180 में से हम 100 को घटा देंगे तो हमारे पास जो x आ जाएगा वो आएगा 80 डिग्री का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, LinearPair में जो भी एंगल बनेंगे उनका जो है सम 180 डिग्री होगा। वो एंगल दो हो सकते हैं, दो से ज़्यादा हो सकते हैं। अगला देखते हैं, नेक्स्ट हमारा है vertically opposite angle. अब vertically opposite angle क्या होते हैं, जब दो स्ट्रेट लाइन, जैसे यहाँ पर ए और बी एक लाइन है, पी और क्यू एक लाइन है, ठीक है, दोनों स्ट्रेट लाइन है। अब ये जो दोनों लाइन एक दूसरे को एक पॉइंट पे कट कर रही हैं, तो यहाँ पर ये जो चार एंगल बन रहे हैं, एंगल 1 2 3 एंड 4, इसके इस एंगल के अंदर जो है आमने सामने वाले जो एंगल होंगे, एंगल 1 और 3 वो इक्वल होंगे, एंगल 2 और एंगल 4 वो भी इक्वल होंगे। तो ये आपको याद रखना है, अगर दो स्ट्रेट लाइन एक दूसरे को कट करती हैं तो उनके आमने सामने के जो एंगल बनेंगे वो इक्वल होंगे, ठीक है। इनको हम vertically opposite angle बोलते हैं। जैसे कि अगर एंगल 1 हमारा है 100 डिग्री, ठीक है, तो इसके सामने वाला थ्री भी, थ्री एंगल भी कितना होगा, 100 डिग्री का होगा। एंगल 2 अगर हमारा 80 डिग्री है तो एंगल 4 भी हमारा 80 डिग्री होगा। एंगल 1 और 3 हमारा हो गया 100 डिग्री का और एंगल 2 और 4 हो जाएगा 80 डिग्री का, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है कि vertically opposite angle क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। नेक्स्ट है हमारा Complimentary angles. अब Complimentary angles क्या होता है, जब दो एंगल का सम 90 डिग्री हो जाए, ठीक है, मतलब कि एंगल 1 प्लस एंगल 2, दोनों एंगल का सम अगर 90 डिग्री हो रहा है तो ये दोनों एंगल क्या होंगे, Complimentary एंगल होंगे, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आपको यहाँ पर एक एंगल दिया हुआ है 30 डिग्री का और एक दे रखा है 60 डिग्री का, ठीक है। तो इन दोनों को अगर मैं ऐड करूँ तो 90 हो रहा है, ठीक है। तो ये जो है Complimentary angles होंगे। अगर मैं बोलूँ कि हमारे पास एक है 60 डिग्री, अब इसका अगर मुझे Complimentary एंगल निकालना है तो वो कैसे निकलेगा, 90 में से मैं 60 को घटा दूंगा तो कितना आ जाएगा, 30 डिग्री। तो ये हो जाएगा 60 का Complimentary एंगल, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, Complimentary एंगल में दो एंगल का सम कितना होता है, 90 डिग्री होता है। अब देखते हैं supplimantary एंगल क्या होता है। अब supplimantary एंगल के अंदर होता है जब दो एंगल का सम, एंगल 1 और एंगल टू दोनों का सम अगर 180 आ रहा है तो वो हमारे Supplementary angles होंगे। जैसे कि आपको यहाँ दिया हुआ है फिगर में, एक अगर 120 डिग्री का है तो दूसरा कितना है 60 डिग्री का, और दोनों का सम जो है वो कितना आ रहा है 120 और 60 हमारा आ रहा है 180 डिग्री। तो ये हमारे Complimentary angles होंगे। ठीक है, अगला देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है angles between parallel lines and transversal line. अब पैरेलल लाइन हमारे पास एल और एम, ये दोनों पैरेलल लाइन दे रखी हैं। ठीक है, अब इन दोनों लाइन को जो कट कर रही है, पी लाइन जो कट कर रही है, ये हमारी होती है ट्रांसवर्सल लाइन। इसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसवर्सल लाइन बोलते हैं। ठीक है, जो इन पैरेलल लाइन को कट करती है। अब इसके कट करने से यहाँ पर आठ एंगल बन रहे हैं, angle one two three four five six seven eight. ठीक है, अब इसके अंदर देखेंगे कौन कौन से एंगल इक्वल होते हैं और उनको हम किस नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं Corresponding angles. अब Corresponding angles कैसे होते हैं, जैसे कि आपको यहाँ दिख रहा है कि ये जो बी एंगल है, एक ऊपर वाला और एक उसके जस्ट नीचे वाला, ये जो एफ बन रहा है, ठीक है, रेड में और ग्रीन में, ये हमारे Corresponding एंगल है। इसी तरीके से यहाँ पर ये येलो में और ब्लू में, ये भी हमारा Corresponding एंगल है। और वन ए और ई, ये हमारा Corresponding एंगल है। डी और एच, ये हमारा Corresponding एंगल है। ठीक है, इस टाइप का जो पेयर होगा एंगल का, ये हमारे Corresponding होगा, एक एंगल बाहर का और एक एंगल अंदर का। ठीक है, अगला देखते हैं। नेक्स्ट हमारा है Alternate angles. अब Alternate angles में हमारे पास दो टाइप के होते हैं, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल मतलब जो बाहर वाले होंगे, और alternate interior एंगल जो कि अंदर वाले होंगे। अब यहाँ पर ये पैरेलल लाइन दे रखी है बी, और यहाँ पर एक बी वाली और एक सी वाली पैरेलल लाइन है। ठीक है, तो ये दोनों एल और एम ले लिया मैंने, तो ये दोनों अगर पैरेलल लाइन है और ये ट्रांसवर्सल लाइन है पी। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो एंगल बन रहे हैं बाहर वाले, ठीक है, ये जो रेड कलर में दे रखा है आपको 134, और इसके जस्ट अपोजिट यहाँ पर ये जो दे रखा है 134, ये वाला और ये वाला, ये वाला हो जाएगा ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल क्रॉस में। ठीक है, ऐसे ये 48 दे रखा है तो इसके यहाँ पर है ये 40, ये 46 है तो ये 46 है, तो ये दोनों भी क्या हो जाएंगे, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल हमारे इक्वल होते हैं अगर ये एल और एम क्या है, पैरेलल है। ठीक है, इसी तरीके से इंटीरियर एंगल में है। अब इन दोनों पैरेलल लाइन के अंदर ये जो चार एंगल बन रहे हैं, ठीक है, तो क्रॉस में जो एंगल बन रहे हैं हमारे पास वो इक्वल होते हैं। मतलब अगर ये एक्स हमारा अगर 60 डिग्री है तो ये वाला भी हमारा 60 डिग्री होगा, और ये हमारा अगर 120 डिग्री है तो ये भी हमारा 120 डिग्री होगा। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, Alternate एंगल हमारे दो टाइप के होते हैं, ऑल्टरनेट एक्सटीरियर एंगल और alternate interior एंगल।
नेक्स्ट टॉपिक है हमारा को इंटीरियर एंगल। अब को इंटीरियर एंगल क्या होते हैं? अब यहाँ पर एल और एन ये तो हमारे पैरेलल लाइन दे रखी हैं और पी हमारा क्या है, ट्रांसवर्सल लाइन, ठीक है। अब इस ट्रांसवर्सल लाइन में अंदर की साइड जो है, एक ही साइड जो एंगल बन रहे हैं, मतलब कि एंगल फोर और एंगल सिक्स, ये दोनों क्या है, को इंटीरियर एंगल है। इसी तरीके से एंगल थ्री और एंगल फाइव, ये भी हमारे क्या है, को इंटीरियर एंगल है, ठीक है। और इनका सम क्या होता है, 180 डिग्री होता है अगर हमारे पास एल और एम क्या है, पैरेलल लाइन है। तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा फर्स्ट फिगर में अगर हमारे पास ये दे रखा है 70 डिग्री, ठीक है, मुझे ये एक्स निकालना है तो एक्स कितना हो जाएगा, 180 माइनस सेवेंटी, क्योंकि इन दोनों का सम 180 होता है, तो एक्स हमारा आ जाएगा 110 डिग्री का। इसी तरीके से यहाँ पर अब जैसे कि अगर ये हमें 100 डिग्री दे रखा है और ये y निकालना है तो ये y भी हमारा कितना होगा, 180 माइनस हंड्रेड डिग्री, तो y आ गया हमारा 80 डिग्री। ठीक, तो ये था हमारा आज का लाइंस और एंगल से रिलेटेड टॉपिक। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.